Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे। तो friends, MCQs on Indian freedom struggle का lecture नंबर 9 है। ऑलराइट, एंड, uh, important, uh, topic आज एक डिस्कस करेंगे। ओके, uh, क्वेश्चंस आज के टॉपिक में आपको MCQ सिर्फ एक ही दिखाऊंगा, लेकिन फिर उसके, uh, बहुत ज़्यादा अंदर तक हम जाएंगे, डिटेल में जाएंगे, क्योंकि टॉपिक वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो थ्योरी स्पेसिफिक रहेगा वैसे तो ये, अ, lecture जो है आपका मेनली एक MCQ, उसके बेस पे हम, अ, आगे की सारी थ्योरी कवर करेंगे। And the topic is mainly your, uh, indigo से रिलेटेड टॉपिक रहेगा। इंडिगो रेवोल्यूशन या, अ, Blue rebellion जो हुआ था इंडिया में 1859 के अराउंड, उसको हम यहाँ पर पूरा अच्छे से कवर करने की कोशिश जो है वो करेंगे। तो चलिए फटाफट से lecture को शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन ये रहा, सिंपल सा क्वेश्चन है, इस तरह का क्वेश्चन आपके पेपर में सीधा पूछा जाता है। Nij and Ryoti systems were related to the cultivation of. अच्छा, वैसे तो मैंने आपको शुरू में ही बता दिया कि टॉपिक क्या कवर करना है हमने, तो कहीं ना कहीं आपको आइडिया लग ही गया होगा। लेकिन मेरा आज का मोटिव, इस पर्टिकुलर lecture का मोटिव आपको सिर्फ इस वाले क्वेश्चन, अ, को दिखाना नहीं है। अ, इसके अंदर जो हमें डिटेल में जाना है वो ज़्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो निज और रियोती सिस्टम कौन सी कल्टीवेशन से है, आप समझ ही गए हैं। ऑप्शन इसका आंसर सी रहेगा, इंडिगो से रिलेटेड है। ठीक है, अब इंडिगो कल्टीवेशन कैसे हिंदुस्तान में शुरू हुई, कैसे वर्ल्ड में उसकी डिमांड बढ़ी, और फिर कैसे ये निज और रियोती सिस्टम्स आए, इनका क्या मतलब है, इनमें क्या था, किस वजह से फिर Blue rebellion जो है, अ, शुरू हुआ, तो ये सारी चीज़ें जो है हम पढ़ेंगे। ओके, चलो तो सबसे पहले इंडियन इंडिगो की डिमांड कैसे बढ़ी। देखो, इंडिगो एक ऐसा प्लांट है जो ट्रॉपिकल रीजन में ही ग्रो करता है, ठीक है, टेम्परेट रीजन्स में ये ग्रो नहीं करेगा, ठीक है, इतना बेटर ग्रो नहीं करेगा। तो अगर हम, क्योंकि अब आपका ज्योग्राफी सिलेबस में नहीं है, अगर आपने बाकी कोई एग्जाम दिया है UPSC का या स्टेट का, तो शायद आप इजीली समझ जाओ ट्रॉपिक्स और टेम्परेट रीजन, ठीक है। पर, अ, अगर नहीं पता आपको तो सिंपल भाषा में यह है, ट्रॉपिक्स जो, अ, होते हैं यहाँ पर आपके, अगर इसको आप अर्थ समझो तो ट्रॉपिकल रीजन जो है इक्वेटर के आसपास होगा, ठीक है, कंपैरेटिवली, अ, हॉटर एरिया होगा, और टेम्परेट रीजन जो है, जैसे आप पोल की तरफ जाओगे तो टेम्परेट रीजन आएगा और ये कंपैरेटिवली ठंडा इलाका होगा। तो इंडिगो प्लांट गर्म इलाके में, नमी वाले इलाके में ग्रो करते हैं, ठीक है। अब थर्टीन सेंचुरी तक आते आते इंडियन इंडिगो जो था ये बहुत सी यूरोपियन कंट्रीज में इसको यूज किया जा रहा था for, uh, as a dye for clothes, ठीक है, जैसे इटली, फ्रांस, ब्रिटेन, इन सब देशों में इंडिया का इंडिगो जाता था, ठीक है। लेकिन अब आप देखो, जितना इंडिगो इंडिया में प्रोड्यूस होता था उसका सिर्फ कुछ ही अमाउंट जो है वो यूरोप में पहुंचता था, क्योंकि इंडिया में खुद भी डिमांड थी, और जो पहुंचता था उसका प्राइस बहुत ज्यादा हाई होता था, ठीक है। तो क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता था, तो जो यूरोप के जो क्लोथ मैन्युफैक्चरर्स थे उनको एक दूसरे प्लांट के ऊपर डिपेंड करना पड़ता था, जिसको कहते हैं वोड।
ठीक है, वोड देखो इंडिगो से भी ब्लू कलर फॉर्म होता था। वोड जो था ये भी एक टाइप का क्रॉप था एंड ये वॉयलेट और ब्लू डाई बनाने के काम आता था, ठीक है। और वोड की खासियत ये थी कि भाई इंडिगो तो ट्रॉपिकल क्रॉप है, ठीक है, इंडिया जैसी कंट्रीज में मिलेगा। वोड जो है ये टेम्परेट जोन्स में इसको ग्रो किया जा सकता है, इसी वजह से ये ज्यादा इजीली अवेलेबल था यूरोप में, ठीक है। तो यूरोप के क्लोथ मैन्युफैक्चरर्स जो है वो इसको यूज करते थे, ठीक है। जैसे नॉर्दर्न इटली में, सदर्न फ्रांस में, जर्मनी में, ब्रिटेन में, हर जगह पे इसको कल्टिवेट किया जाता था। अब जो वोड के किसान थे वहां पर यूरोप में, उनको ये लगा कि यार इंडिगो से हमें कंपटीशन हो, हो सकता है, ऐसा ना हो कि इंडिगो जो है इजीली अवेलेबल होना शुरू हो जाए और सस्ते दामों पर अवेलेबल होना शुरू हो जाए यूरोपियन मार्केट में, तो हमारी जो क्रॉप की डिमांड है वो कम हो जाएगी। वोट प्रोड्यूसर्स ने इसीलिए यूरोप की जो सरकारें थी उनके ऊपर प्रेशर डाला कि आप इंडिगो का इंपोर्ट बैन कर दो, इंडिगो को आप कंप्लीटली बैन कर दो। लेकिन जो कपड़ा बनाने वाले थे, जो कपड़ा को डाई करने वाले थे, वो इंडिगो को ज्यादा प्रेफर करते थे, क्योंकि इंडिगो का जो ब्लू कलर आता था वो रिच फॉर्म में आता था, ठीक है। Whereas the dye from woad was pale and dull, जो वोड वाली डाई होती थी वो पेल और डल होती थी थोड़ी। अब देखो क्वेश्चन सीधा सीधा क्वेश्चंस किस तरह से बन सकते हैं इस थ्योरी में से, ये भी मैं आपको साथ साथ बताता रहूंगा। बोर्ड आपसे पूछ सकते हैं कि क्या था, ठीक है, क्योंकि ये सारी टर्म्स जो है आपकी एनसीईआरटी में डायरेक्टली मेंशन्ड हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है या कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है। ऑलराइट, चलिए उसके बाद अब हुआ क्या, सेवनटीन सेंचुरी तक आते आते जो अब कपड़ा बनाने वाले थे उन्होंने सरकार को परसुएड कर लिया। पहले किसानों ने किया था कि भाई आप जो है बैन कर दो इंडिगो का इंपोर्ट कंप्लीटली। अब जो कपड़ा बनाने वाले थे उन्होंने यूरोपियन सरकारों को परसुएड किया कि नहीं, आप इस इंपोर्ट पे जो आपने बैन लगाया है इसको हटा दीजिए, हमें जरूरत है इंडिगो की अच्छा कपड़ा बनाने के लिए। और इस बैन के हटने के बाद काफी कंट्रीज ने, जैसे फ्रांस ने अपना खुद का इंडिगो जो है कल्टीवेट करना शुरू कर दिया। मेनली इन यूरोपियन कंट्रीज के पास, सबके पास कॉलोनीज थी अपनी, ठीक है, इन्होंने कहीं ना कहीं कॉलोनी बनाई हुई थी और वो कॉलोनीज ज्यादातर ट्रॉपिकल रीजन्स में थी, ठीक है। तो इन कॉलोनीज में अब ये यूरोपियन कंट्रीज जो है इंडिगो कल्टीवेट करनी शुरू करेंगी, ठीक है। जैसे फ्रेंच ने सेंट डोमिंग में करना शुरू कर दिया कैरेबियन आइलैंड्स में, ठीक है। पोर्टुगीज ने ब्राजील में, इंग्लिश ने जमैका, इंग्लिश जो आपके ब्रिटिशर्स हैं इन्होंने जमैका में, ओके, और स्पेनिश ने वेनेजुएला में, एंड नॉर्थ अमेरिका में भी काफी ज्यादा इंडिगो की प्लांटेशन जो है वो आई। अब एटीन्थ सेंचुरी तक पहुंचते पहुंचते डिमांड फॉर जो इंडियन इंडिगो था वो बहुत ज्यादा बढ़ गया। वो क्यों बढ़ गया? ब्रिटेन में इंडस्ट्रियलाइजेशन आ गया, ठीक है, ब्रिटेन में इंडस्ट्रियलाइजेशन आ गया और Britain one of the leading प्रोड्यूसर ऑफ क्लोथ्स जो है वो बन रहा था, ठीक है ना। तो ब्रिटेन अब इंडस्ट्रियलाइज हो गया, कॉटन प्रोडक्शन जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया है। अब कॉटन का प्रोडक्शन अगर बढ़ गया है, कपड़े का प्रोडक्शन अगर बढ़ गया है, तो उसका डाई करने का जो मटेरियल है उसका प्रोडक्शन भी बढ़ेगा। अभी तक सिंथेटिक डाइज नहीं आई है मार्केट में, ठीक है। आगे चल करके हम देखेंगे कि जब सिंथेटिक डाई आ जाएगी मार्केट में तो इंडिगो की डिमांड अपने आप कम होनी शुरू हो जाएगी, ठीक है। अभी तक सिंथेटिक डाई नहीं आई है, अभी तक इंडिगो का ही इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अब डिमांड तो इंडिगो की बढ़ गई, लेकिन अब जो यूरोपियन कंट्रीज थी वो कहीं ना कहीं थोड़ी सी उनको जो सप्लाई की प्रॉब्लम आने लगी, उनको प्रॉपर सप्लाई नहीं मिल रहे थे। जैसे वेस्ट इंडीज और अमेरिका जैसी जो कंट्रीज थी वहां से जो सप्लाई आ रही थी यूरोप में वो बहुत ज्यादा कम हो गई। अमेरिका में जो है वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस चल रहा था उनका, वेस्ट इंडीज में भी प्रॉब्लम्स चल रही थी, तो वहां से किसी ना किसी कारण से जो इंडिगो आ रहा था वो आना कम हो गया। अब हुआ क्या, 1783 और 1789 के बीच में अगर आप देखो, क्योंकि वेस्ट इंडीज और अमेरिका जैसी कंट्रीज से सप्लाई आना बंद हो गया, जो प्रोडक्शन था इंडिगो का वो दुनिया में जितना प्रोडक्शन हो रहा था उसका आधा रह गया। यानी कि अगर पहले 100 टन इंडिगो बनाया जा रहा था तो अब 50 टन रह गया। अब जो क्लोथ डायर्स थे इंडिया में, सॉरी ब्रिटेन में, अब उनको नए सोर्सेज चाहिए थे इंडिगो के। अब नए सोर्सेज अगर इंडिगो के चाहिए थे तो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उस समय इंडिया में, ठीक है। और ईस्ट इंडिया कंपनी तो नाम में ही कंपनी है, ये तो बनाने के लिए प्रॉफिट आई थी ना। तो इसने कहा कि यार अब हमारे पास एक प्रॉफिट बनाने की अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। तो कंपनी कंटिन्यूअसली यही देखती थी कि किस तरह से प्रॉफिट बनाया जाए। अब इंडिगो की डिमांड है मार्केट में, लेकिन सप्लाई नहीं हो रही है, प्रोडक्शन नहीं हो रही है, तो कंपनी के पास अब एक मौका है कि वो प्रॉफिट कमा सके। Now from the last decades of eighteen century indigo cultivation Bengal में शुरू की गई और इसको रैपिडली एक्सपैंड किया गया, ठीक है। अल्टीमेटली आप देखोगे बंगाल का जो इंडिगो था ये पूरी की पूरी दुनिया की मार्केट में छा गया। 1788 तक सिर्फ 30% इंडिगो जो है वो इंपोर्ट किया जाता था ब्रिटेन को इंडिया में से। 1810 में आते, 1810 तक आते आते यानी 20 से 22 साल के अंदर अंदर ये 95%, 95% के ऊपर पहुंच गया। तो आप सोच सकते हो कि कितना ज्यादा रैपिड एक्सपेंशन जो है वो प्रोडक्शन में भी होने लगा और एक्सपोर्ट में भी होने लगा, ठीक है। अब इंडिगो का ट्रेड ग्रो कर रहा था और इंडिगो की डिमांड भी थी मार्केट में, तो वेरियस कॉमर्शियल एजेंट्स ब्रिटेन के ब्रिटिशर्स जो है इंडिया में आकर के प्लांटेशन सेट करने लगे, ठीक है। काफी तो ऐसे कंपनी के मुलाजिम थे, कंपनी के ऑफिशियल्स थे जिन्होंने नौकरी छोड़कर कहा कि हम भी इंडिगो प्लांटेशन लगाते हैं इंडिया में, वो ज्यादा प्रॉफिटेबल है। तो एक तरह, तरह से आप कह सकते हो कि इंडिगो की प्रोडक्शन में इन्वेस्टमेंट जो है वो एकदम से बहुत ज्यादा बढ़ने लगी। ये सारे के सारे पॉइंट्स ना काम आएंगे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में। बनाने को मैं 10 स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन बना देता इसी कंसेप्ट में से, पर उसका कोई फायदा नहीं होता। ये पूरी की पूरी थ्योरी समझनी बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि सारी की सारी कनेक्टेड है और इसमें से क्वेश्चन आने के बहुत ज्यादा हाई चांसेस रहते हैं। ऑलराइट, और ये एनसीईआरटी में से डायरेक्टली आपका लिया है, ये सारे पॉइंट्स भी मैंने एनसीईआरटी में से कॉपी पेस्ट करके डाले हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मैंने खुद से कुछ इसमें किया। ऑलराइट, चलिए तो इंडिगो को कल्टीवेट कैसे किया जाता था? अब इंडिया में दो तरीके फॉलो किए जाते थे इंडिगो कल्टीवेशन के, एक का नाम था निज और एक का नाम था रयोती, जो आपके क्वेश्चन में भी था, ठीक है जी। अब निज कल्टीवेशन में क्या होता था, जो प्लांटर होता था, ठीक है, वो प्लांटर क्या करता था, वो लैंड ले लेता था, या तो रेंट पर या परचेज कर लेता था, ठीक है, और उस लैंड को वो डायरेक्टली कंट्रोल करता था। अब लैंड लेने के बाद वो उस पर इंडिगो जो है प्रोड्यूस करता था हायर्ड लेबर को एम्प्लॉय करके। जैसे आज आप कोई भी अगर बिजनेस करते हो, आप अगर आपका लेबर इंटेंसिव जॉब है तो आप अपना बिजनेस स्टार्ट करते हो और आप लेबर को एम्प्लॉय करते हो, ठीक है ना। तो ये था निज फॉर्म ऑफ कल्टीवेशन। अब निज फॉर्म ऑफ कल्टीवेशन के कुछ थोड़े से इश्यूज थे। क्या इश्यूज थे निज कल्टीवेशन के साथ, प्रॉब्लम क्या थी? एक तो डिफिकल्टी आ रही थी एक्सपैंड करने में area under the nij cultivation. क्यों? क्योंकि इंडिगो एक ऐसा क्रॉप था जो फर्टाइल लैंड में ही कल्टीवेट किया जा सकता था, ठीक है, और बंगाल जैसे रीजन में ये जो फर्टाइल लैंड्स थे ये ऑलरेडी बहुत ज़्यादा डेंसली पॉपुलेटेड थे, ठीक है, ज़मीन आसानी से मिल नहीं रही थी, सिर्फ छोटी-छोटी ज़मीनें मिल रही थी और वो भी स्कैटर्ड होती थी, ये नहीं था कि एक जगह पर मिल रही है, वो भी छोटे-छोटे टुकड़ों में स्कैटर्ड होती थी, ठीक है। अब प्लांटर्स को चाहिए था बड़ी ज़मीन, एक जगह पर हो जहां पर एक कंप्लीट लैंड हो, ठीक है, तो प्रॉब्लम आ रही थी। अब उन्होंने पहले क्या ट्राई किया, उन्होंने ये ट्राई किया कि वो इंडिगो फैक्ट्री के आसपास ही लैंड को लीज पर लेने की कोशिश करें, जहां पर फैक्ट्रियां लगी हुई हैं, जहां पर क्रॉप कल्टीवेट होकर के प्रोडक्शन के लिए जाती है, वहां पर ही वो आसपास जमीन ले लें। और वो कैसे लें, वहां पे आसपास जो किसान हैं उनको जबरदस्ती वहां से हटा दिया जाए। लेकिन इससे क्या होता था, इससे बहुत ज्यादा कंफ्लिक्ट और टेंशन जो है वो अराइज हो जाती थी। उसके अलावा अगर किसी को लैंड मिल भी जाता था, दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती थी कि लेबर इजीली अवेलेबल नहीं थी, ठीक है। अगर एक बड़ी प्लांटेशन में आप काम कर रहे हो, आपको कल्टीवेशन करना है, तो उसके लिए आपको लेबर भी चाहिए, ठीक है, और लेबर इजीली अवेलेबल नहीं थी। क्यों लेबर इजीली अवेलेबल नहीं थी? क्योंकि जब इंडिगो कल्टीवेशन का प्रोसेस आता था उसी समय पे जो पेजेंट्स होते थे, जो किसान होते थे, वो राइस कल्टीवेशन में बिजी होते थे, ठीक है, इसीलिए लेबर इजीली अवेलेबल नहीं थी। इसके अलावा जो कल्टीवेशन थी, अब अगर प्लांटर को कल्टीवेट करना है अपने लैंड पे तो उसको इक्विपमेंट चाहिए, प्लॉज एंड बुलक्स चाहिए। अब बड़ी जमीनों पर अगर उसको प्लॉज एंड बुलक्स से काम कराना है तो उसको काफी सारे प्लॉज और बुलक जो है उसको खरीदने पड़ेंगे, तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट भी ज्यादा हो गई। तो एक तरह से निजी कल्टीवेशन क्या था कि आपका खुद का बिजनेस है, आपकी खुद की जमीन है, चाहे आपने रेंट पे ली चाहे आपने खरीदी, और उसके ऊपर आप लेबर को हायर करके काम करा रहे हो, ठीक है, ये था निजी कल्टीवेशन। तो यहां पर ये सारी प्रॉब्लम आती थी कि इन्वेस्टमेंट बढ़ गया, लेबर नहीं मिल रहा है, लैंड नहीं मिल रहा है, ये सारी प्रॉब्लम्स आ गई, ठीक है जी। अब इसी वजह से, इन्हीं सारी प्रॉब्लम्स की वजह से लेट नाइनटीन सेंचुरी तक पहुंचते पहुंचते जो प्लांटर्स थे वो कहते हैं यार हमें मजा नहीं आ रहा निज कल्टीवेशन के अंदर, ठीक है, निज कल्टीवेशन के अंदर मजा नहीं आ रहा। और लेट नाइनटीन सेंचुरी तक सिर्फ 25% ऐसा लैंड प्रोड्यूसिंग इंडिगो था जो, अ, इंडिगो जिस जमीन पर उगाया जा रहा था सिर्फ 25%, यानी कि अगर 100 एकड़ जगह पे इंडिगो कल्टीवेट हो रहा था पूरे हिंदुस्तान में, सिर्फ 25 एकड़ ऐसी जगह थी जो निज कल्टीवेशन वाले सिस्टम के अंडर थी, बाकी के बा-, सारे के सारे जो है रियोती सिस्टम पे चले गए। अब रियोती सिस्टम क्या था? रियोती सिस्टम में क्या था, प्लांटर ने रियोत को जो है फोर्स करना है कि वो एक एग्रीमेंट साइन करे, और इस एग्रीमेंट को कहा जाता था सट्टा। देखो डायरेक्टली जो है, अ, पेपर में पूछा जा सकता है कि सट्टा क्या था। ऑलराइट, अब निज में तो वो अपनी खुद की जमीन चाहे रेंट ले रहा है, रेंट पे ले रहा है, चाहे वो खरीद रहा है, उस पे कल्टीवेशन कर रहा है। यहां पर उसने क्या करना है, यहां पर उसने कुछ नहीं करना, यहां पर उसने किसान के पास जाना है कि भाई ये तेरी जमीन है। वो किसान की खुद की जमीन भी हो सकती है या किसान ने किसी जमींदार से रेंट पे ली हुई हो। तो वो किसान को जाके कहेगा कि भाई तुझे एक सा-, एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करना पड़ेगा, एक एग्रीमेंट साइन करना पड़ेगा, ठीक है। जहां पर किसान साइन नहीं करते थे वहां पे वो विलेज के सरपंच को पकड़ लेते थे कि भाई अपने गांव के किसानों के बिहाफ पे तू साइन कर कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। अब कॉन्ट्रैक्ट में होता क्या था, प्लांटर कहता था कि मैं तेरे को कैश एडवांस दूंगा, ठीक है, बड़े लो रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मैं तेरे को कैश एडवांस दूंगा, लेकिन शर्त यह है कि तुझे इंडिगो जो है उगाना पड़ेगा, ठीक है, कैश तेरे को एडवांस दूंगा लेकिन तुझे इंडिगो उगाना पड़ेगा। अब शर्त क्या थी कि अगर मेरे से तू कैश एडवांस ले रहा है तो जितनी तेरी जमीन है उसके 25% एरिया में तुझे कम से कम जो है इंडिगो कल्टीवेट करना पड़ेगा। अगर फॉर एग्जांपल किसी किसान के पास 1 एकड़ जमीन थी तो 0.25 एकड़ पे उसको डेफिनेटली जो है क्या करना पड़ेगा, इंडिगो कल्टीवेट करना पड़ेगा। प्लांटर जो है किसान को बीज भी देगा, ड्रिल भी देगा, ठीक है, लेकिन सारे का सारा काम, सारे की सारी मेहनत जो है वो किसकी है, वो किसान की है। किसान ही सॉइल, अ, को प्रिपेयर करेगा, किसान ही, अ, जो है बीज बोएगा, किसान ही जो है क्रॉप की देखभाल करेगा, ठीक है। उसके बाद जब क्रॉप तैयार हो जाएगी और उसको प्लांटर को वो डिलीवर कर देगा, किसान आफ्टर हार्वेस्ट डिलीवर कर देगा, तो ऐसा नहीं है कि वो लोन जो उसने पहले लिया था वो माफ हो गया। अब इंडिगो कल्टीवेटर क्या करेगा, उसको एक नया लोन देगा, उसको कहेगा तू ले अब एक नया लोन ले। तो ये एक तरह से साइकिल शुरू हो गया कि नई क्रॉप उगाने से पहले उसको एक नया लोन दे दिया और शर्त रख दी कि 25% जमीन पर अपनी तू हमारी क्रॉप जो है वो ग्रो करेगा, ठीक है। किसानों को शुरू में तो इसमें मजा आया कि यार पैसा मिल रहा है, कैश मिल रहा है, लेकिन बाद में उनको पता चला कि ये सिस्टम कितना हार्श है। सिस्टम हार्श क्यों है, इसके कुछ कारण थे। सबसे पहले तो जो वो इंडिगो प्रोड्यूस कर रहे थे, तो जो अंग्रेज प्लांटर उसको पैसा दे रहा था वो बहुत कम दे रहा था, ठीक है। दूसरा, उनका कर्ज कभी नहीं उतर रहा था। हिंदुस्तान में इंसान को हमेशा उस समय ऐसा लगता था कि उसके सर पर कर्जा नहीं होना चाहिए, लेकिन उसका कर्ज कभी नहीं उतर रहा था, ठीक है। उसके अलावा प्रॉब्लम क्या थी, अब इंडिगो जो है प्लांटर क्या कहता था कि अपनी जमीन का जो सबसे फर्टाइल हिस्सा है, जो सबसे उपजाऊ हिस्सा है, वहां पर तूने इंडिगो को कल्टीवेट करना है, ठीक है। जहां पर किसान क्या चाहता था कि वो चावल उगाए, जहां पर वो राइस उगाना चाहता था, वहां पर अब उसको इंडिगो कल्टीवेट करना पड़ा। अब इंडिगो की क्रॉप की क्या प्रॉब्लम है, ये काफी डीप जड़ों वाला एक क्रॉप होता है, ठीक है, जिसकी वजह से जो सॉइल है वो बहुत जल्दी एग्जॉस्ट हो जाता है, उसकी फर्टिलिटी जो है वो बहुत जल्दी एग्जॉस्ट हो जाती है। और जहां पर इंडिगो आप हार्वेस्ट कर रहे हो वहां पर आप राइस चावल नहीं उगा सकते। अगर आपने इंडिगो कट भी कर दिया, क्रॉप कट भी कर दिया, उसके बाद भी आप चावल नहीं उगा सकते क्योंकि वो वहां के सारे न्यूट्रिएंट्स जो है वो खा गया। ऑलराइट, तो ये, अ, किसानों को प्रॉब्लम फेस होनी शुरू हुई। अल्टीमेटली अब किसान जो है विद्रोह करेंगे। तो 1859 के आते आते जो हजारों किसान थे, रैयत थे बंगाल में, उन्होंने कहा कि भैया अब हम इंडिगो ग्रो नहीं करेंगे। किसानों ने प्लांटर्स को कहा हम तुम्हारा रेंट नहीं पे करेंगे। उन्होंने इंडिगो फैक्ट्रीज पे अटैक करना शुरू कर दिया, ठीक है। औरतों ने भी इसमें उनका खूब साथ दिया, ठीक है जी। और जो लोग प्लांटर्स के साथ काम कर रहे थे, अगर ऐसा कोई रैयत था जो बाकी के रैयत्स के साथ विद्रोह में नहीं था, जो प्लांटर्स के लिए अभी भी काम कर रहा था, उनको सोशल बॉयकॉट कर दिया कि भाई तू हमारा है ही नहीं, ठीक है। और एक हुआ करते थे गोमस्थास। गोमस्थास क्या होते थे? एजेंट ऑफ प्लांटर हुआ करते थे, जो रेंट वगैरह कलेक्ट करने आया करते थे, ठीक है। तो ये, ये गोमस्था जब भी पैसे लेने आएगा, रेंट लेने आएगा अपनी जमीन का, उसकी पिटाई कर देंगे, उसकी क्या कर देंगे, पिटाई कर देंगे। Ryots swore that they would no longer take advance. Ryots ने कह दिया कि भैया अब हम आपसे जो है लोन भी नहीं लेंगे। और अगर प्लांटर अपने लठियाल भेजता था कि इनको जाकर के मारो, तो वो भी अपनी लाठियां लेकर के तैयार होते थे कि आजा बेटा देख लेंगे तुझे, ठीक है। तो अल्टीमेटली ऐसा क्यों, क्या हुआ इंडिगो पेजेंट्स को एकदम से कि उन्होंने डिसाइड किया कि वो साइलेंट अब नहीं रहेंगे। सबसे पहले तो लोकल जो जमींदार थे, जो, अ, गांव के सरपंच थे, उन्होंने भी अब किसानों का समर्थन करना शुरू कर दिया, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं हेडमैन को भी फोर्स किया जा रहा था। अगर रियायत मना कर देते थे एग्रीमेंट साइन करने से, तो हेडमैन के ऊपर डंडे लेके वो पहुंच जाते थे कि अपने सारे रियायत के बिहाफ पे तू जो है साइन कर, ठीक है। तो इसी वजह से ज-, जमींदार जो थे उनको, अ, फील हो रहा था कि उनकी पावर एक तो कम हो रही है, ऊपर से उनके साथ जबरदस्ती की जा रही है। और काफी जगहों पे इसी वजह से जमींदार खुद गांव से गांव गए और वहां पर जाके उन्होंने किसानों को रिक्वेस्ट किया कि आप प्लांटर्स से दबिए मत, उनको रेजिस्ट कीजिए। Now these zamindars were also unhappy with the increasing power of planters and angry at being forced. ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, ओके। उसके अलावा इंडिगो पेजेंट्स को 1857 में रिवोल्ट हो चुका था, विद्रोह हो चुका था, ब्रिटिश सरकार ऑलरेडी एक विद्रोह झेल चुकी थी।
तो इंडिगो पेजेंट्स को भी ये लगने लगा कि जो अंग्रेज सरकार है, जो नई रानी की सरकार है, वो उनको सपोर्ट करेगी। रानी की सरकार आ चुकी थी, good government of India act 1858 आ चुका था, उसमें ब्रिटिश सरकार ने ऑलरेडी बड़ी बड़ी बातें जो है कर दी थी, ठीक है, कि आप सारे हम रानी के सब्जेक्ट्स हैं, ये है वो है, ऑलराइट। तो ब्रिटिश सरकार अब इंडिगो पेजेंट्स को लगा कि वो उनका साथ देगी। उनको ये भी लगा कि क्योंकि अभी सरकार जो है वो 1857 के रिवोल्ट से बाहर निकली है, तो वो दूसरा विद्रोह जो है झेलने की हालात में नहीं है, ठीक है जी। अब हुआ क्या, जब जैसे जैसे ये Blue rebellion की बातें जो है चल रही थी या Blue रेवोल्यूशन की बातें जो है वो चल रही थी, उसमें क्या हुआ, देखो मैं कई जगहों पर Blue रेवोल्यूशन टर्म यूज कर रहा हूँ, या जनरली इसके लिए Blue rebellion टर्म यूज होता है, ठीक है। आप कहेंगे sir blue revolution is related to something with aquaculture and all those kind of things, but कई किताबों में Blue रेवोल्यूशन टर्म भी लिखा होता है, ठीक है, इसीलिए Blue रेवोल्यूशन मेरे मुंह से निकल रहा है शायद बार बार, पर आप Blue rebellion ही याद रखें, ठीक है। तो ऑलराइट, यहां पर थे हम, है ना। तो अब हुआ क्या, जो लेफ्टिनेंट गवर्नर था इंडिगो डिस्ट्रिक्ट्स का, वो राउंड पर निकला। तो रियोत जो थे, किसान जो थे, उनको ऐसा लगा कि सरकार की सिंपैथी उनके साथ है, तभी गवर्नर साहब जो है घूमने आए हैं। उसके बाद बरासत नाम का एक इलाका था, वहां के मैजिस्ट्रेट हुआ करते थे एशले एडन, उन्होंने एक नोटिस इशू किया। उस नोटिस में क्या लिखा था, उन्होंने सिर्फ अपने बरासत इलाके के लिए ये नोटिस इशू किया था कि जो भी किसान है उनको जबरन इंडिगो कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करने के लिए नहीं कहा जा सकता। लेकिन सारे इलाकों में, बाकी के सारे इलाकों में जहां पर इंडिगो कल्टीवेशन होती थी, वहां पर बात क्या फैल गई कि क्वीन विक्टोरिया ने फरमान जारी किया है कि जबरदस्ती इंडिगो ग्रो नहीं करवाई जा सकती, ठीक है। अब अल्टीमेटली हुआ क्या, एडन भाई साहब तो सिर्फ उस एरिया के लिए कंट्रोल में लाने की कोशिश कर रहे थे कि वहां के किसान शांत हो जाएं, ठीक है, वहां पर कोई प्रॉब्लम ना हो, लेकिन उनका एक्शन जो है एक तरह से रिबेलियन के सपोर्ट में आ गया, क्योंकि बात फैल गई कि क्वीन ने कह दिया। और जब ये रिवोल्ट, ये रेवोल्यूशन, ये रिबेलियन फैल रहा था, तो कलकत्ता के जो इंटेलेक्ट थे, जो एजुकेटेड क्लास थे, उन्होंने भी देखा कि हाँ यार प्रॉब्लम चल रही है, तो वो भी इंडिगो डिस्ट्रिक्ट्स में आ गए रियोट्स के सपोर्ट में, ठीक है। और उन्होंने न्यूज़पेपर्स में और हर जगह पर ये जो चीज़ है वो हाईलाइट करनी शुरू कर दी, ठीक है। अब सरकार को डर लग गया कि भैया कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, रिबेलियन हो सकता है, और उन्होंने जल्दी से जल्दी जो प्लांटर्स थे, जो ब्रिटिश प्लांटर्स थे, उनको बचाने के लिए वहां पर मिलिट्री भेजी और एक इंडिगो कमीशन सेट किया कि आप इंक्वायर कीजिए कि क्या ये इंडिगो प्रोडक्शन का सिस्टम जायज़ है। जो कमीशन था, जो इंडिगो कमीशन था, उसने क्या कहा कि जो प्लांटर्स हैं उन वो गिल्टी हैं, ठीक है, कि वो करोसिव मेथड्स का इस्तेमाल कर रहे हैं इंडिगो कल्टीवेटर्स से जबरदस्ती इंडिगो कल्टीवेट करवाने के लिए, ठीक है। और उन्होंने ये भी डिक्लेयर किया कि बेचारा जो किसान है उसको इंडिगो प्रोडक्शन से कोई फायदा हो ही नहीं रहा, उसको कोई प्रॉफिट हो ही नहीं रहा। तो कमीशन ने अल्टीमेटली क्या बोला, कमीशन ने अल्टीमेटली क्या बोला? कमीशन ने कहा कि जो रियॉट्स हैं, जो उनके एग्जिस्टिंग कॉन्ट्रैक्ट हैं, जो ऑलरेडी साइन कर चुके हैं, उनको पूरा करें और उसके बाद उनके ऊपर कोई बंदिश नहीं है, वो डायरेक्टली मना कर सकते हैं अगर उनको कॉन्ट्रैक्ट में नहीं जाना है, कोई फोर्स उन्हें नहीं कर सकता, ठीक है। और ये जो सारा आपका Blue rebellion की जो बातें हैं, इसके ऊपर एक किताब भी लिखी गई, नील दर्पण बाय दीन बंधु मित्रा, ठीक है। ये एक डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नील दर्पण किताब किसने लिखी, नीचे चार लोगों के नाम दे देंगे, आपका आंसर हो जाएगा दीन बंधु मित्रा। क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि नील दर्पण जो है ये कौन से रिवोल्ट या कौन से रिबेलियन के ऊपर किताब है, नीचे चार रिबेलियंस दे देंगे, बहुत सारे लोकल रिबेलियंस हुए हैं, कितनी भी चार का नाम आपको दे देंगे, आंसर हो जाएगा आपका इंडिगो रिबेलियन और Blue rebellion. ऑलराइट, उसके बाद आज 1859 की बात तो हो गई खत्म। उसके बाद अराउंड 50 इयर्स के बाद, 50-60 इयर्स के बाद महात्मा गांधी फिर से आएंगे सपोर्ट में इंडिगो प्लांटर्स के। अब इंडिगो प्रोडक्शन बंगाल में कोलैप्स हो गया पूरी तरह से, लेकिन जो प्लांटर्स थे वो बिहार चले गए, ठीक है। अब लेट नाइनटीन सेंचुरी तक आते आते सिंथेटिक डाई भी आ गई थी और बिजनेस इंडिगो प्लांटर्स का बहुत सिवियरली उसकी वजह से इफेक्ट हुआ, ठीक है। लेकिन किसी तरह उन्होंने प्रोडक्शन जो है उसको एक्सपेंड किया। जब महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से इंडिया आए तो एक बिहार के पेजेंट, उनका नाम आपने मुझे बताना है, the peasant who persuaded Mahatma Gandhi to visit Champaran, very important और वेरी इजी, इजीली गूगल पे भी मिल जाएगा, ठीक है। कमेंट सेक्शन में आपने लिख कर ये जो है मेरे को बताना है कि कौन है, अगली वीडियो में इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इंडिगो कल्टीवेटर्स अगेन जो फार्मर्स प्रॉब्लम फेस कर रहे थे उसको देखने के लिए महात्मा गांधी को बुलाया गया। महात्मा गांधी 1917 में वहां पर गए और वहां पर उन्होंने चंपारण मूवमेंट जो है इंडिगो प्लांटर्स के अगेंस्ट शुरू किया। अब इसको मैं इससे ज्यादा डिटेल में अभी डिस्कस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि अभी जो मेरा मेन फोकस है वो 1857, 1850 से लेके 1900 तक का ही है। इसको हम डिस्कस करेंगे, इससे रिलेटेड MCQs भी देखेंगे, चंपारण सत्याग्रह से रिलेटेड भी, जब हम उस पीरियड तक पहुंच जाएंगे। ऑलराइट, तो अभी हम इसको यहीं पर रोकेंगे, महात्मा गांधी वाले प्लांटर सपोर्ट को एक ब्रीफ आइडिया आपको दे दिया। ओके, चलिए, तो यहां पर इस वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही। और क्वेश्चन आज हमने एक ही किया है, लेकिन थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें से मल्टीपल क्वेश्चन जो है वो फॉर्म हो सकते हैं, आपने देखा ही है, ठीक है। चलिए, अगर आपको मज़ा आया हो तो आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है अगर अभी तक नहीं किया है, और अगर कर लिया है तो आपने शेयर करना है इसको। और अगर कोई आपका सजेशन है, कोई प्रॉब्लम है, कोई डाउट है, तो आप उसको डिसेंट लैंग्वेज में जो है नीचे कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं। वीडियोज़ आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं, बाकी की प्लेलिस्ट वो आप देख सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.